इसकारिक्रम के पुन्यार जग हैं मुजफर नगर निवासी, प्रवासी दुर्गापुर, पशिम्मंगाल संजे दीपा जैन, राजीव सोन्या जैन, कुनमचन सवीता जैन मेरट, पंकच श्वेता जैन दिल्ली, अभिशेक रिधी, सिधी, वैभव, आचल सोबित जैन, एवं समस्त नावला परिवार अतुल जैन, प्रिर्णा जैन, दीक्षा जैन, एश्याट गेम्स विलेजनाई दिल्ली, राजीश्वर जैन, शशी जैन, जैन, मिलन विहार, मुजफर नगर उत्तरप्रदेश द्रोव, पर्थ, नमिता, धीरजगर, गुरुग्राम, परिधी, रिधिमा, नेहा, विकास जैन, गुरुग्राम, मीना, विनोद अगरवाल, रोहिनी, दिल्ली श्री मुनेंद्र कुमार जैन, सरिता जैन, अतुल जैन, शिपरा जैन, आर्यन जैन, मनीश जैन, श्वेता जैन, मीशा जैन, मुजफर नगर श्री राजेंद्र कुमार जैन, श्रीमती मन्जु जैन, आशीश जैन, मीना जैन, पारस जैन, स्वाती जैन, सम्रिधी जैन, सिद्धी जैन, शाश्वत जैन जैन महिला मंडल, चंदर नगर, सहारनपुर श्री किशोर भाई खंधार की पावन स्वृती में, श्रीमती सुष्मा खंधार, परिमल खंधार, मोना खंधार, मुकेश कुमार, साक्षी कुमार, ईशा कुमार, डिम्पल गांधी, सोनल गांधी, एवं हेतार्थ गांधी एहमदबाद पिछली ग्यान शाला में जो चर्चा हुई थी बहुत सुन्दर थी जो कल आपने सुनी कितनी अच्छी बात बताई थी आत्मा के अलावा अन्य पदार्थों में अगर मैं यह हूँ और यह मेरे हैं जब तक ऐसी धारना है तब तक अग्यानी है मैं पूछू क्या आपने इस बात का चिंतन किया क्या आपने इस बात को मन में बिठाया अगर नहीं बिठाया तो देखो केवल सुनने से काम नहीं बनेगा कुंद कुंद महराज की बाणी सुनने के लिए नहीं समझने के लिए विचारने के लिए मानने के लिए उतारने के लिए पहली बार पिछली ग्यानशाला में यह भी बताया था ज्ञानी के ऊपर कितने ही कस्ट आजाएं लेकिन ज्ञानी डगमगाता नहीं, मैं तो ज्ञान मात्री ही हूँ, ऐसी पक्की धारणा बनाई बैठा रहता है, आज हम गाता चलेंगे कौन सी, अगली वाली गाता देखें, अठामोनी गाता, गाता नमबर 57 और 58 आचारणी दोनो एक साथ लिखी है, पहली हमने ग्यानशाला में गाता नमबर 57 पढ़ाई थी, उसमें हमने क्या पढ़ाया था, कर्म के उदैसे कैसा भी दुख मिले, लेकिन ग्यानी अपने ग्यानी पने को नहीं छोड़ता, आचार शी ने उधारन दिया था जैसे सोना तपाए जाने पर भी सोने पने को नहीं छोड़ता ऐसे ज्ञानी को कितना ही कर्म उदैसे दुख मिले अपना ज्ञानी पना नहीं छोड़ता अच्छा अज्ञानी कैसा होता है ये आचार ने इस गाथा में बताया है देखें एवं इस प्रकार किस प्रकार के कर्म उदे से दुखी हुआ भी ज्यानी पने को नहीं छोड़ता इस प्रकार लानी माने ज्यानी जानता है कस्त शरीर पर है मेरे पर नहीं मुझे रोग नहीं होते मेरा मरण नहीं होता, मैं बालक बुढधा कुछ नहीं हूँ, ये सब दशा तो पुद्गल की है, मैं जीव हूँ वो पुद्गल है, इस परकार ज्यानी जानता है, और अज्यानी कैसा होता है, अज्यानी मुड़ा दिमाने जानता है, रागम एव आदम राग को ही आत्मा मानता है अर्थात कर्म और रोकर्म जो है उनमें उसकी आत्म बुद्धी रहती है क्यों रहती है तो आचार से हम लिख रहे है अन्लान तमोच्छनो अज्ञान रूपी अंदकार से आच्छा दिते है धका हुआ है अभी उसको ग्यान नही हुआ अनाधिकान से अज्ञानी बना हुआ है तो अग्यान रूपी अंदकार से आच्छा दितो होने के कारण क्या हुआ उससे आद सहावं आत्म सुभाव को अयान तो नहीं जानता हुआ अग्यानी अभी कैसा है आत्म सभाव को नहीं जान रहा है क्यों क्योंकि अग्यान रूपी अंदकार से आज़्षा दित है अभी गुरू के दुरा अग्यान देने से जिनवानी पढ़ने से किसी प्रकार भी उसको ग्यान नहीं हुआ इसलिए अग्यान रूपी अंदकार से आच्छादित होने से आत्म सभाव को नहीं जानता हुआ जो अग्यानी है रागम एवव आदम मुनदी राग आदी परपदार्थों को ही आत्मा मानता है क्यों? क्योंकि उसको नहीं सभाव का परचे नहीं हुआ दो गाथा एक साथ आई है आपकी किताब में उसमें उन्होंने लिखा है ज्ञानी कैसा होता है ज्ञानी तो करम उदैसे दुखी होने पर भी अपने आत्म सभाव को नहीं छोड़ता मानिता नहीं बदलता लेकर अग्यानी मानिता बदल देता है उसे सांसारी कष्ट मिलते हैं तिल मिला जाता है अपने सुभाव अपने पर्चे को भूल जाता है रागद्वेश्ट के चकर में फस जाता है पर ग्यानी ऐसा नहीं होता फर एक बार देखें एवम इस प्रकार ज्यानी जानता है और अज्यानी रागम एवर रागद्वे शादिकर्म नोकर्मों को ही आत्मा मानता है क्यों मानता है अज्यान रूपी अंदकार से आच्छादित होने के कारण अभी उसे ग्यान नहीं हुआ अभी अज्यानी है ये मेरी इस्तरी है ये मेरे बच्चे है ये मेरा मकान है इनी में पड़ा रहता है बीमार होता है तो मैं बीमार हूँ स्वस्त होता है तो मैं स्वस्त हूँ धनी होता है तो धनी हूँ गरीब होता है तो गरीब हूँ ऐसा मान के रागद्विश में पड़ा रहता है अज्ञान रूपी अंदकार से आच्छा दित होने के कारण आत्म सभाव को नहीं जानता हुआ अज्ञानी जो है न वो रागद्विश आध को ही आत्मा मानता है और ये उसके अनंत संसार का कारण है पंडिजी अज्ञान रूपी अंदकार से क्या समझना चाहिए? वास्तविक्ता का परचे ही नहीं हुआ इसलिए रागद्वे शादी परपदार जितने भी हैं इनको वह आत्मा मानता है अज्ञानी है अभी तक उसने आगम के अनुसार स्वाध्याय करके निज और पर इसका भेद विज्ञान अच्छी प्रकार नहीं किया साथ तत्तों का सही सरद्धान उसको नहीं है भेद विज्ञान का अभाव है इसलिए अज्ञानी बना हुआ है अगर अज्ञानी ही बने रहना है तो जो धारणा बनी हुई है उसको बनाए रखिये अनंत संसार जनम्मरण चलता रहेगा और ज्ञानी बनना है तो जैसी आचायर कह रहे हैं वैसी धारणा बनानी है आचायर तो इस पस्ट कह रहे हैं कर्म और नो कर्मों में अगर तेरी ऐसी माननेता है कि मैं यह हूँ यह मेरे हैं तो अज्ञानी है इस अग्यानी पने को छोड़ें और अग्यानी पने को छोड़ दिया तब किसी भी वस्तू का संयोग हो या बियोग हो रहने के लिए महल मिले या जोपड़ी मिले खाने के लिए अच्छी चीज मिले या बुरी मिले किसी में स्वस्त रहे या रोगी रहे किसी में कोई अंतर नहीं पढ़ता क्यों वे तो आत्मा मात रहे हम रोच पढ़ते तो खूब हैं देखिए कितनी अच्छी भावना पढ़ते हैं तू चेतन अरुदेहो अचेतन यह जड तू ग्यानी अनादी से ये शरीर मुझे मिला है और बड़े यतन पूर्वक तपश्या करूँगा तो इससे मेरा पीछा छूड जाएगा शरीर मेरा सुभाव नहीं मैं तो ग्याता दृष्टा मैं तो ग्यानों पयोग, दर्शनों पयोग, सुभावी, चैतन्य सुभावी, आत्मा मात्र हूँ यह मेरा स्वरूप नहीं इसलिए अगर आपको ग्यानी बनना है मानिता बदलनी होगी लेकिन एक बड़ी मुश्किल है हम कितना ही पढ़ लें, कितना ही सुन लें हम में बदलाव नहीं होता हम जैसे के तैसे बने रहते हैं चाहें कितने ही प्रवचन सुन लें चातर मास में महराज के प्रवचन सुनें चारो महीने अंतर कितना बढ़ा, कुछ नहीं अगर ऐसे रहेंगे न तो अज्यानी के अज्यानी बने रहेंगे और इन सांसारिक परिस्तितियों में रोते रहेंगे हसते रहेंगे संसार का कुछ नहीं होगा हमें तो संसार को अंद करने के लिए ये परियाय मिलिये है इसलिए हम ग्यानी बने और ग्यानी बनके अपनी धारणा को सही बनाके इस अग्यान रूपी अंदकार को नस्ट करें पंडी जी ग्यानी कितने प्रकारपा होता है एक तो ग्यानी वो है जिसने आगम के अभ्यास से गुरू के उपदेश से सुन कर ये निरने कर लिया है कि मैं तो आत्मा मात्र हूँ और इसके अलावा कुछ नहीं अगर उसने ऐसी धारणा पक्की बना ली हाँ वे ग्यानी बन गया लेकिन इतने से काम तो नहीं बनना अब आगे जब उसने निरने बना लिया है किसी तरह से आत्मा के साथ जो लगा हुआ कर्म मल है वो मुझे दूर हटाना है तो दूसरा ग्यानी वो है जो चारित्र को धार करता है और वास्तम में ग्यानी वो है जो शुद्धो प्योग इवन के अपने आत्मा में रमन करता है अपने आत्मा को बिल्कुल निर्विकल्प बनाते हुए मैं चिनमात्र आत्माई हूं ऐसा चिंतन करते हुए शुद्धो प्योग रूपी आत्मा नुभूती में जाता है वास्तम में ज्ञानी वह है हफी हमारे आत्मा का जीवन है जै कि एक बड़ा अच्छा श्लोग लिखा मिलता है समय सार जी में वेड विज्ञान टह सिद्धा सिद्धा ये किलगे चनो उ六 किस्ट इस्पा tolerance बद्धा ऑद्ध ये किल चनो नग porch आज तक जितने बी सिद्ध हुए हैं वे भेत वीज्ञान पूर्वक ही सिद्ध बने हैं और आज तके जितने हम और आप संसार में भटक रहे हैं ये भेत विज्ञान के अभाव में ही भटक रहे हैं अच्छी तरहें सुनिये फिर अर्थात भेद विज्ञान से ही सिद्ध बनते हैं अन्य कोई मार्ग नहीं आज तक जितने सिद्ध हुए हैं उन्होंने बेश क्या बनाया भेद विज्ञान भेद विज्ञान से सिद्ध बने और आज तक हम और आप जितने लोग भटक रहे हैं संसार में भेद विज्यान से अब भेद विज्यान के अभाव से ही भटक रहे हैं भेद विज्यान क्या होता है मैं क्या हूँ और क्या मैं नहीं हूँ इसका भेद विज्यान मैं आत्मा हूँ शरीर नहीं हूँ आख नहीं देखती आख शरीर का हिस्सा है देखने वाला मैं हूँ आख से मैं देखता हूँ भेद विज्ञान मैं जीव ये शरीर अजीव इसका नम भेद विज्ञान मैं और मेरा सिर्फ आत्मा बाकी जितने भी पदार संसार में हैं मेरे कोई नहीं है ऐसी समझ ऐसी पक्की धारणा हो जाना ही भेदविज्ञान है और भेदविज्ञान होने पर इस संसार में भी सुख और अगली परयायों में महान सुख प्राप्त होता है इसलिए जीवन का उद्देश बनाए हमको भेदविज्ञानी बनना ही है जब तक अज्ञानी है आस्रबंद होता है ज्ञानी बनता है तब संबर और निर्जरा होती है तो संबर किसको होता है आचारी की अगली गाता देखिए अप्पानम अप्पना रुंदी दून दो पुन पाव जो गेसू दंसर्णानम इठिदो इच्छा विरोया अल्णम्मी अप्पानम आत्मा को अप्पना आत्मा के द्वारा रुंदी दून दो रोक कर एक शब्द आत्मा को आत्मा के द्वारा रोक कर किस्से पुन और पाव दोनो योगों से अर्थात आत्मा को आत्मा के द्वारा पुन्दी और पाव दोनो योगों से रोक कर अर्थात पुन्दी का मतलब शुभूपयोग पाव का मतलब अशुभूपयोग आत्मा को अशुभूपयोग और शुभूपयोग से हटा कर ये तात्परी है और कैसा हो करके दंसन नानम मिठिदो दर्शन और ज्ञान में इस्तित हुआ फिर आत्मा को कहां लगाया पुन्य पाप दोनों से हटाया तो अपनी आत्मा में जानने और देखने में लगा दिया दर्शन और ज्ञान में इस्तित हुआ और कैसा इच्छा विर्दो या अर्णमी अर्णमी माने अन्य जो देह और राग आदी है इनसे इच्छा रहे तो होता हुआ प्रशन है संबर का स्वामी कौन होता है जो अपने आत्मा को आत्मा के द्वारा पुन्य और पाप दोनों योगों से रोकता है पहली बात क्यों क्योंकि अगर पुन्य और पाप योग में लगा रहे गा ना तो संबर कैसे होगा नहीं होगा फिर तो आसरबंद होता रहेग और कैसा है दंसर नानम्मी ठिदो अब आत्मा को रागद्विस्वे तो हटाया अब लगाया कहां दर्शन और ग्यान में इस्थित हुआ अपने सरूप को जानने देखने में लीन है अर्थात शुद्धोप योगी बना है और कैसा है अनम्मी मने अन्य जो पदार्थ देह रागादी आदी है उनमें इच्छा रही तो होता हुआ ऐसा जो ग्यानी है वह संबर का सही पात्र है संबर उसको होता है अपनी आत्मा का परिणमन तीन परकार का एक अशुबोप योग शुबोप योग और सुद्धोप योग अर्थात पाप कारियों में लगा है कशाई की तीबरता है अशुबोप योग है कशाई की मंदता है धार्मिक कारियों में लगा है तो शुबोप योग है और इन सब से हट करके अगर अपनी आत्मा में लीन है तो शुद्धु पयोग है अगर शुभु पयोग में लगता है तब तो अशुभु पयोग संबंदी पाप का संवर होता है मतलब पाप का आना रुकेगा और अगर संपूण संवर करना है तो पुण्दे और पाप दोनों को ही रोकना है क्योंकि उसके विना मोक्ष नहीं है इसलिए पुर्ण पाप इसलिए तीन प्रकार के योपयोग में अशभोपयोग और शभोपयोग आसरोबंद के कारण है और शुद्धोपयोग परम संवर का कारण है पंडिक जी तो फिर सुभूप योग संवर का पारण ना माने नहीं ऐसा नहीं यहाँ संपूर संवर की चर्चा है देखो द्रव्यान योग से पढ़कर द्रव्यान योग की चर्चा हो रही है द्रव्यान योग को पढ़ें और उसे करणान योग से मिलाएं तब काम बनता है केवल एक अनियोग पढ़के हम धारणा बना लेंगे तो गलत हो जाएगा जैसे मानलो आपने प्रश्न किया क्या शुभूपयोग संबर निर्जरा का कारण नहीं क्यों नहीं कारण आचारियों नहीं क्या लिखा अशुभूपयोग एक दो और तीसरे गुनुस्थान तक शुभूपयोग चार से लेके सब्तम गुनुस्थान तक शुद्धोपयोग साथ से बार में गुनुस्थान तक अब सोचें चतुर्द गुनुस्तान में अगर शुभो पयोग से संवर निर्जरा नहीं मानेंगे तो चतुर्द गुनुस्तान में तो खूब निर्जरा कही है आचारियों ने और पंचम गुनुस्तान में तो 24 घंटे निर्जरा कही है उपयोग कौन सा शुभोपयोग तो क्या पंचम गुणुस्तान में शुद्धोपयोग नहीं होता नहीं बिल्कुल नहीं होता शुद्धोपयोग तो मुनि भाराजों के होता है जब वो आत्मा में लीन होते हैं तो चतुर्थ गुणुस्सान में क्या संबन निर्जरा नहीं? नही। संबन निर्जरा है क्यों नहीं है। जो लोग ये मांते हैं कе अनुबुर्त ओर महावृत तो आस्रोबंद के कारण हैं उनकी धारना बिल्कुल आगम संब्द नहीं है। अनुबरत और महावरत तो आस्रबंद के कभी कारण थे न होंगे अनुबरत और महावरत तो संबर निर्जरा में ही कारण है लेकिन अनुबरती और महावरती के आस्रबंद होता है ये बात दूसरी है वो कैसे होता है जो कशाएं अभी उदे में हैं उनके कारण होता है इसलिए संबर और निर्जरा करणान योग से अगर हम जोड़ें तो दूसरा गुनुस्थान जहां सम्यक दर्शन नहीं है वहां भी मिथ्याप्त संबंदी सोले प्रकृतियों का संबर रहता है करणान योग बिलकुल सोले आने पावरति खरी खरी बात बताता है यहां किया बात हो रही है संबूर संबर का स्वामी कौन जो पृण और पाप दोनों योगों को रोक दे वह संबूर संबर का स्वामी होता है अर्थात जिसके योगों की प्रवर्ति नहीं हो वो है संपूर्ण संबर का स्वामी आत्मा आत्मा में लीन है ऐसा पंडिक जी हमारे लिए इस गाता से क्या सिच्छा लेनी चाहिए जब तक पाप योग माने अशुब योग माने सांसारिक कारियों में उलजी है आसरो बंद आसरो बंद है सांसारिक कारियों से हम हटे और हम धार्मिक कारियों में लगते हैं जिस समयों में हम स्वाध्याय, पूजन, दान, आदि कारियों को करते हैं उस समय शुब पयोग है, अर्थाक पुन्ले बंद है हमें सबसे पहले तो पाप बंद से रुखना चाहिए अश्वोपयोग से दूर होना चाहिए और फिर श्वोपयोग में आना चाहिए और श्वोपयोग में आने के बाद भी मानिता ये बनानी चाहिए अभी मैं श्वोपयोग में हूँ लेकिन ये साक्षात मुक्ष का कारण नहीं अगर इसमें भी तो देखो अभी आस्रोबंद हो रहा है और जब संपून आस्रोबंद को मुझे रोकना है तो मुझे अपनी आत्मा को आत्मा में लीन करना पड़ेगा उसके लिए क्या करना पड़ेगा उसके लिए निरगरंत मुनी अवस्था धारन करनी पड़ेगी और समस्त रागदेश विकल्पों से हटके आत्मा में लीन होना पड़ेगा क्या ऐसा होना पंचम काल में संभव है? हाँ कोई आपत्ती नहीं आचारियों ने पंचम काल में शुद्ध उपयोग का अभाव नहीं लिखा लेकिन शुद्ध उपयोग बहुत कम समय होता है इसलिए हमें और आपको क्या करना? पाप उपयोग से बचें जितने बचें उतने बचें मैं मानता हूँ घर गरस्ती में पाप कारी करने पढ़ते हैं लेकिन कितने बच सकते हैं उतने तो बचें और फिर बृतों को धारण करें और फिर और आगे बढ़ें मुनी अवस्ता धारण करें जितना हम आगे बढ़ेंगे उतना संभर जादा होगा और पुर्ण और पाप इन दोनों से हमारी आत्मा बचेगी इसलिए हम संबर और निर्जरा को बढ़ाएं आसरव बंद को घटाएं ये आज के इस कथन की सिक्षा है हमें इसको अपने जीवन में उतारना चाहिए जैजिनेंग्र इस कारिक्रम के पुन्या जग है श्वेता जैन दिल्ली, अभिशेक, रिधी, सिधी, वैभव आचल, सोबित जैन, एवं समस्त, नावला परिवार अतुल जैन, प्रिर्णा जैन, दीक्षा जैन, एश्याट गेम्स विलेजने दिल्ली राजिश्वर जैन, शशी जैन, जैन, मिलन विहार, मुजफर नगर, उत्तरप्रदेश द्रोव, पर्थ, नमिता, धीरजगर, गुरुग्राम परिधी, रिधिमान, नीहा, विकास जैन, गुरुग्राम मीना, विनोध गरवाल, रोहिनी, दिल्ली श्री मुनेंदर कुमार जैन, सरिता जैन, अतुल जैन, शिपरा जैन, आर्यन जैन, मनीश जैन, श्वेता जैन, मीशा जैन, मुजफर नगर श्री राजेंद्र कुमार जैन, श्रीमती मन्जु जैन, आशीश जैन, मीना जैन, पारस जैन, स्वाती जैन, सम्रिधी जैन, सिद्धी जैन, शाश्वत जैन जैन महिला मंडल, चंदर नगर, सहारनपुर श्री किशोर भाई खंधार की पावन स्वृती में, श्रीमती सुष्मा खंधार, परिमल खंधार, मोना खंधार, मुकेश कुमार, साक्षी कुमार, ईशा कुमार, डिम्पल गांधी, सोनल गांधी, एवं हेतार्थ गांधी, एहमदबाद